नमस्कार दोस्तों, जिस पल का पूरे भारत को सबसे बेसब्री से इंतजार था, क्योंकि आपको पता है पूरे टोक्यो olympics में हमारे पास अभी तक छह मेडल्स आ चुके थे, क्योंकि अभी रिसेंटली बजरंग पुनिया का भी यहां पर ब्रॉन्ज मेडल जुट गया है, लेकिन अभी तक एक भी Gold Medal नहीं आया था टोक्यो olympics के अंदर। फाइनली आप यहां पर देख सकते हो golden throw, Neeraj Chopra wins gold in men's javelin throw at Tokyo Olympics. तो जिस पर्सन से सबसे ज्यादा उम्मीद थी उसने यहां पर हमें गोल्ड लेकर दिखाया है। तो इसके बारे में मैं बताऊंगा कि कैसा परफॉर्मेंस रहा, लेकिन किसी भी गेम को समझने के लिए अगर आप उसके नियम कानून थोड़े से जान जाओगे तो वो गेम आपको बहुत अच्छा लगने लगेगा। तो इसकी थोड़ी सी हिस्ट्री देख लेते हैं। जैसा कि आपको पता है जेवलिन थ्रो में ये स्टिक जैसा होता है, एक भाले जैसा होता है जिसको थ्रो करना होता है। लेकिन पहले क्या होता था, ज्यादातर जो हंटर्स वगैरह हैं एनिमल्स को मारने के लिए इस्तेमाल किया जाता था। अगर हम olympics की बात करें तो आपको पता है कि एंशिएंट ओलंपिक गेम्स में 708 बीसी में यहां पर इसको इंट्रोड्यूस किया गया था जेवलिन थ्रो को, लेकिन ये पेंटाथलॉन का एक पार्ट था। पेंटाथलॉन बेसिकली यहां पर पांच तरीके गेम थे, उसके अंदर इसको इंट्रोड्यूस किया गया था और इसको दो प्रकार से पहले बांटा जाता था। देखिए दो प्रकार कैसे होता था, एक तो जब आपने ये पूरा जेवलिन थ्रो किया तो सबसे दूर किसका डिस्टेंस जाएगा वो देखा जाता था, और दूसरा प्रकार होता था जब यहां पर एक्यूरेसी देखी जाती थी, मतलब एक पर्टिकुलर पॉइंट पर क्या आपका वो जेवलिन जा रहा है कि नहीं। तो दो प्रकार के होते थे। ये तो एंशिएंट की बात हो गई। अभी अगर हम देखें मॉडर्न टाइम्स में 1870s के आसपास आप कह सकते हो कि जर्मनी और स्वीडन में ये पोल लाइक स्ट्रक्चर जो जेवलिन आज हम कहते हैं वो हमें देखने को मिलता है। और फाइनली आप कह सकते हो कि स्वीडन में इसकी काफी बड़ी शुरुआत होती है और आज का जो जेवलिन थ्रो आप कहते हैं वो बेसिकली स्वीडन से ही एक प्रकार से निकलकर आता है और इसकी वजह से पूरे बाकी कंट्रीज के अंदर धीरे धीरे ये फैलने लग गया। और इनिशियली अगर आप देखोगे ना तो कभी भी जेवलिन थ्रो में इसको रन करके थ्रो नहीं किया जाता था। अभी आपने Neeraj Chopra का पूरा मैच देखा होगा तो Neeraj Chopra काफी लंबे डिस्टेंस से दौड़ कर आते हैं और उसको थ्रो करते हैं। एकदम स्टार्टिंग में अगर आप देखिए तो खड़े खड़े इसको यहां पर थ्रो करना होता था। आगे चलकर 1890s में थोड़ा सा रनअप दिया गया, कुछ डिस्टेंस आप चल सकते हो दौड़कर और फिर थ्रो कर सकते हैं। लेकिन ओलंपिक गेम्स में जब आज हम इसका पूरा रूप देखते हैं, इसको पहली बार इंट्रोड्यूस किया गया था 1908 में मेन के लिए। मेन के लिए और वुमेन के लिए दोनों अलग अलग होता है। और आपको पता है कि जो olympics है उसकी शुरुआत होती है 1896 से, तो पहली बार ये 1908 के अंदर इसको इंट्रोड्यूस किया गया था। वुमेन के लिए 1932 में पहली बार इसको इंट्रोड्यूस किया गया था। स्कोरिंग की बात करें तो बहुत ही आसान है, यहां पर इसको आपको थ्रो करना होता है, जिसका भी सबसे ज्यादा डिस्टेंस जाएगा एक पर्टिकुलर एरिया में। आपको पता है कि ये पूरा रनअप हो गया। रनअप का अगर आप देखोगे तो बताया जाता है कि मिनिमम 30 मीटर का पूरा रनअप होना चाहिए। इसको एक्सटेंड भी किया जा सकता है 36 मीटर के आसपास। और इसका विड्थ अगर हम देखेंगे इसका, ये करीब 4 मीटर के आसपास आपको देखने को मिलेगा। तो बेसिकली यहां पर क्या होता है, ये वाला जो लाइन है उसके पहले आपको थ्रो करना होता है। अगर आपका पैर इस व्हाइट लाइन पर पड़ गया तो भी वो फाउल माना जाएगा। तो इस व्हाइट लाइन के पीछे रहना है और आपको थ्रो करना है, और थ्रो करने के बाद जिसका सबसे दूर जाएगा वो विनर डिक्लेयर कर दिया जाता है। अब इसमें अगर आप देखोगे जो पूरा फाइनल राउंड चल रहा था, इसमें आपने देखा होगा कि 12 जो प्लेयर्स हैं वो इसके अंदर शामिल होते हैं क्वालिफिकेशन के बाद। अब 12 में से क्या होता है, टोटल यहां पर वैसे तो 6 अटेम्प्ट दिए जाते हैं, लेकिन पहले 3 अटेम्प्ट में जो आखिरी के 4 प्लेयर हैं उनको साइड कर दिया जाता है और फिर नेक्स्ट 3 अटेम्प्ट दिया जाता है बाकी के 8 लोगों को, और फिर यहां पर डिसाइड किया जाता है कि सबसे बेस्ट वाला कौन सा आपका अटेम्प्ट था। तो यहां पर neeraj Chopra उसके अंदर जीत गए। एक और मैं आपको इंपॉर्टेंट चीज इसके अंदर बताता हूं, कई लोग कंफ्यूज हो सकते हैं कि अगर सपोज दो प्लेयर्स का डिस्टेंस सेम होगा तो क्या होगा। देखिए वैसे तो बहुत मुश्किल है कि दोनों का एग्जैक्ट सेम हो, क्योंकि आपने देखा होगा डेसिमल में यहां पर काउंट किया जाता है। तो अगर दोनों का बाई चांस सेम भी हो जाता है तो जो सेकंड बेस्ट अटेम्प्ट था, क्योंकि टोटल 6 अटेम्प्ट दिए गए हैं, तो सेकंड बेस्ट अटेम्प्ट जिसका था वो यहां पर काउंट किया जाएगा। अगर उसमें भी सेम है तो थर्ड बेस्ट अटेम्प्ट देखा जाता है। तो ये तो अब कोइंसिडेंस हो सकता है कि एकदम सेम हो, लेकिन यूजुअली ऐसा होता नहीं है। फाउल की मैं एक और चर्चा करना चाहता हूं आपके साथ। सपोज कोई थ्रोअर है, वो यहां से चल के आ रहा है, यहां से दौड़ते हुए आ रहा है और उसको थ्रो कर रहा है। थ्रो करने के बाद बेसिकली अगर वो मुड़ जाता है, अपना बैक ये दिखा देता है, मतलब कि ये फ्रंट में है और वो यहां पर थ्रो करने के बाद पीछे मुड़ जाता है, तो उसको फाउल माना जाएगा। तो जब तक आपने थ्रो किया, वो लैंड किया, लैंड करने से पहले आपको बैक नहीं होना है, लैंड करने के बाद ही आप बैक हो सकते हो, अदरवाइज वो फाउल माना जाएगा। इसके अलावा जो जेवलिन है, जो स्टिक होती है, बेसिकली यहां पर आप देख सकते हो इस तरह का जो स्टिक है वो आपका जो टिप पॉइंट है, ये वाला जो टिप पॉइंट है वहीं पर जाकर ग्राउंड में लगना चाहिए। अब आप कहोगे कि नहीं, पूरा अगर स्टिक गिर गया वहां पर तो वो फाउल माना जाएगा, वो भी काउंट नहीं किया जाएगा। और इसमें एक और चीज मैं बता दूं कि ये जो स्टिक है, ये जो जेवलिन है, ये मेन के लिए 800 ग्राम मिनिमम होती है olympics के अंदर और 600 ग्राम आपका जो है वुमेन के लिए होता है। तो ये भी आपको यहां पर ध्यान रखना है। अब मैं आता हूं कि ये जो पूरा मैच है जहां पर हमें Gold Medal मिला है, सबसे पहले क्या होता है, इसके अंदर क्वालिफिकेशन होता है। और क्वालिफिकेशन अगर आप देखोगे तो दो ग्रुप में इसको बांटा गया था। ग्रुप ए में 16 प्लेयर्स थे और ग्रुप बी में यहां पर 16 भी एथलीट्स आपको देखने को मिलेंगे। और अब जो ग्रुप बी वाला है वहां पर आपको पाकिस्तान के भी प्लेयर देखने को मिल रहे हैं और इधर भी आपको सब देखने को मिल रहा होगा। तो पाकिस्तान भी यहां पर क्वालिफाई हुआ था और ग्रुप ए में से यहां पर जो neeraj Chopra है, काफी आसानी से उन्होंने पहले थ्रो में ही उसको 86.65 मीटर थ्रो कर दिया था, जिसकी वजह से आराम से वो क्वालिफाई कर गए, मतलब उसके बाद उनको थ्रो भी नहीं करना पड़ा। अब आता है जब आज की हम बात कर रहे हैं, ये पूरा फाइनल मैच था। मैंने आपको बोला था टोटल 12 लोग क्वालिफाई होते हैं फाइनल के अंदर, तो 12 लोगों ने अपना थ्रो करना स्टार्ट किया। जो पहला थ्रो गया था neeraj Chopra का, आप देख सकते हो, इट वाज 87.03 मीटर। और जैसे ही इन्होंने ये वाला पर्टिकुलर थ्रो किया, ऐसा लगा कि अब तो भारत के पास गोल्ड आ ही जाएगा, क्योंकि बाकी जो यहां पर एथलीट्स थे वो उतने दूर तक थ्रो नहीं कर पा रहे थे। और लेकिन आप देखो जो सेकंड थ्रो था नीरज का, वो और भी ज्यादा बेहतर उन्होंने किया, 87.58 मीटर। फिर उसके बाद बाकी के जितने थ्रो थे, मतलब टोटल 6 में से जो स्टार्टिंग के दो थ्रो थे, ये neeraj Chopra के सबसे बेस्ट थे। और आप सबसे बेस्ट यहां पर देख सकते हो फर्स्ट नंबर पे 87.58 58 मीटर, इसी की वजह से यहां पर उनको गोल्ड मिला है। और बाकी के भी जो प्लेयर हैं जैसे चेक रिपब्लिक, दो, दोनों सेकंड और थर्ड आपको चेक रिपब्लिक के देखने को मिलेंगे। जर्मनी का फोर्थ स्थान है और जो पाकिस्तान के नदीम है इनका फिफ्थ स्थान आया है। मैं पाकिस्तान के इस प्लेयर के बारे में बता दूं, he is fan of Neeraj Chopra. उन्होंने खुद कहा है कि मेरे आइडल हैं neeraj chopra, तो ये भी ध्यान रखिएगा कि पाकिस्तान के प्लेयर हैं यहां पर, ऐसा नहीं है कि भारत और पाकिस्तान ठीक है, यहां पर कुछ ना कुछ प्रॉब्लम चलती है, लेकिन अगेन वो काफी ज्यादा आइडलाइज करते हैं neeraj chopra को। और neeraj chopra he is master in javelin throw, there is no doubt about it. और भारत की तरफ से हम बात करें जेवलिन थ्रोअर्स की, तो दो आपको इंपॉर्टेंट प्लेयर इस समय देखने को मिलेंगे, neeraj chopra और शिवपाल सिंह। शिवपाल सिंह बेसिकली फाइनल में क्वालिफाई नहीं कर पाए थे, लेकिन neeraj chopra का I am sure कि आप लोग जानना चाहते होंगे कि उनका सबसे पर्सनल बेस्ट क्या है। वो है आपका नेशनल लेवल पर 88.07 और इंटरनेशनल लेवल पर उन्होंने एशियन गेम्स जो 2018 में हुआ था वहां पर उन्होंने गोल्ड जीता था विद 88.06 मीटर। और उसी समय आभास हो गया था पूरे दुनिया को कि कहीं ना कहीं जो neeraj chopra है वो olympics में गोल्ड जीत सकते हैं। और olympics में देखिए उनका 87.58 मीटर रहा है, मतलब कि एशियन गेम्स से भी थोड़ा कम रहा है, लेकिन उसके बावजूद यहां पर वो olympics में गोल्ड जीत गए हैं। अब देखिए इसकी इंपॉर्टेंस इतनी ज्यादा क्यों हो जाती है, गोल्ड भारत के लिए काफी इंपॉर्टेंट है। ऐसा क्यों है? क्योंकि अभी तक अगर आप देखो इंडिविजुअल इवेंट में आज तक भारत को सिर्फ और सिर्फ एक गोल्ड मिला है, यह आपको देखने को मिलेगा 2008 के बीजिंग olympics में। यहां पर आप देख सकते हो 2008 के बीजिंग olympics में अभिनव बिंद्रा गोल्ड जीते थे men's 10 metre air rifle shooting. और उसके बाद या पहले आप देखोगे इंडिविजुअल में, क्योंकि हॉकी में तो हमने 8 गोल्ड जीता है, लेकिन इंडिविजुअल में अभी तक कोई गोल्ड नहीं आया भारत को। अब जाकर फाइनली यहां पर जो 6 मेडल हमारे पास थे, जहां पर 2 सिल्वर 4 ब्रॉन्ज ऑलरेडी आ चुके थे, इसमें एक की कमी थी और वो था गोल्ड। इसका सपना कहीं ना कहीं neeraj chopra ने पूरा कर दिया और पूरा पूरा देश जो है इस समय प्राउड फील कर रहा है कि गोल्ड भारत के पास यहां पर आ चुका है। एंड I am sure कि आप सबने इस पूरे मैच को देखा होगा, एंजॉय किया होगा। और ये पूरा वीडियो था दोस्तों, I hope कि इसमें जा-, जानने को आपको मिला होगा। जाने से पहले यहां पर आपके लिए एक बहुत ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, आपने देखा होगा ओलंपिक गेम्स के अंदर यहां पर जो ओलंपिक फ्लेम है वो आपका जलाया जाता है। तो ये जो फ्लेम है क्या आप बता सकते हो सबसे पहली बार कब जलाया गया था? इसका जो राइट आंसर है I am sure कि आपको पता होगा कि मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलता ही है, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से भी आप इसका सही उत्तर ले सकते हैं। मैं कई सारे एमसीक्यूज यहां पर डालता रहता हूं स्टोरीज के फॉर्म में, आप जाकर प्ले कर सकते हो। बाकी अगर आपको इसका पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पर आइए, अलग-अलग सोशल मीडिया पर भी आप मुझसे जुड़ सकते हैं। और अगर आप studyiq को सपोर्ट करना चाहते हैं तो वीडियो के नीचे आपको ज्वाइन का बटन दिख रहा होगा, बहुत कम दाम पर आप हमें सपोर्ट कर सकते हैं। आप किसी exam की तैयारी कर रहे हैं, डेफिनेटली आप हमारे ऐप को डाउनलोड करिए। I hope कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.